हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का EasySeekh में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम ऐसी सब्ज़ी बनाएँगे जो बहुत ही टेस्टी और लाजवाब है। यह गोभी से बनेगा। इसको हम गोभी मुसल्लम कहते हैं। अगर आपको नॉनवेज खाने का इच्छा हो और आप ना बना पाते हो तो गोभी का इस तरह सब्ज़ी बनाइए, यह बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगेगा। आइए देखते हैं यह किस तरह बनता है। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए। आप इसके साथ रोटी, पराठा, नान खा सकते हैं। इसको बनाने के लिए एक मीडियम फूल गोभी लिए हैं और इसके हम बड़े-बड़े टुकड़े कर लेते हैं। ज़्यादा छोटा पीस नहीं करेंगे, इनको हम बड़ा पीस में रखते हैं। फूल गोभी के डंठल को हम बीच से कट कर लेंगे क्योंकि डंठल थोड़ा पकने में टाइम लगता है। एक भगोना में हम पानी डालते हैं और वह खौलने लगता है तो उसमें हम नमक डालने के बाद सभी गोभी के फूलों को डाल देते हैं, जिससे इनका कीड़ा हो तो वह भी निकल जाए और इनका स्मेल भी ख़त्म हो जाता है। अब इनको दो मिनट रखने के बाद छान लेते हैं। छानने के बाद तुरंत इसमें हम ठंडा पानी डाल देंगे, जिससे इसका कुकिंग प्रोसीजर रुक जाए और यह ज़्यादा गले ना। एक कढ़ाई में हम तेल डालते हैं। इसमें आप तेल किनारे किनारे पहले से देख रहे हैं। इसमें हमने अभी मिर्चा का अचार बनाया था। अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें, जिससे आने वाले वीडियो को आप देख पाएंगे। इधर हम दो बड़े प्याज को बहुत पतला पतला लंबे पीस में काट लिए हैं। तेल गरम हो जाने पर इसमें हम तेज़पत्ता डाल देते हैं और कटे हुए प्याज को डाल देंगे। प्याज को एक दो बार चलाने के बाद आँच हमारा धीमा रहता है, इसको हम ज़्यादा नहीं भूनते हैं और ना ही लाल करते हैं। इसमें हम तुरंत नमक डाल देते हैं जिससे यह गल जाए। नमक डालने के बाद इसमें हम अदरक और लहसुन का भी पेस्ट डाल देते हैं जिससे यह साथ में पक जाए और इनको चलाने के बाद गलने के लिए ढक कर रख देंगे। आँच हमारा धीमा रहेगा। इधर हम मसालों की तैयारी करते हैं। यह बड़ा लाची एक, एक छोटा लाची, एक इंच का दालचीनी, लौंग, काली मिर्च और जीरा ले लेते हैं।
इनको लेने के बाद इसमें हम एक से डेढ़ चम्मच घिसा हुआ गरी लेते हैं और सबको डालकर मिक्सी में हम पाउडर बना लेते हैं। इधर धीमी आंच पर रखने के 10 मिनट बाद हम देखते हैं कि प्याज हमारा अच्छे से गल गया है। इनको हम गलाना चाहते थे और यह अच्छे से यह गल गया है। इनको अपने छनौटा से मसल कर पेस्ट के तरह कर देंगे और इसमें हम गोभी को डाल देते हैं। गोभी को प्याज में अच्छे से मिक्स करने के बाद कुछ देर चलाते रहते हैं, जिससे गोभी भुन जाए। और गोभी के भुनने के बाद इसमें हम मसालों को डालेंगे। इसमें हम लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी और जो गरम मसाला और गरी का पाउडर बनाए थे उसको भी हम डाल देते हैं। सभी मसालों को गोभी में अच्छे से मिक्स करते हैं। इसमें हम नमक डालेंगे। कुछ नमक पहले हम प्याज में डाले थे, इसलिए गोभी के हिसाब से इसमें हम नमक डालेंगे। और मसालों को मिक्स करने के लिए हमें पानी की ज़रूरत है। थोड़ा पानी डालकर अच्छे से मसालों को गोभी में मिक्स कर लेते हैं। यह हमारा सूखी सब्जी होता है, इसलिए इसमें हम ज़्यादा पानी नहीं डालते हैं। कुछ देर हम इनको चलाकर भूनते रहते हैं, जिससे हमारे मसाले भून जाएं। कुछ देर भूनने के बाद मसाले हमारे भून गए हैं और गोभी भी मसालों में अच्छे से मिक्स हो गया है। इनको पकने के लिए ढक कर रख देंगे। यह सूखी सब्जी होता है, इसीलिए बीच बीच में इनको चलाते रहते हैं। कुछ देर चलाने के बाद हम चेक करते हैं गोभी हमारा पक गया है। सूखी सब्जी होने की वजह से इसमें हम पानी को ज़्यादा नहीं रखते हैं। गोभी अच्छे से पक गया है और हमारा सब्जी भी बनकर तैयार हो गया है। इसमें बहुत ही अच्छा खुशबू आ रहा है। ऐसा लग रहा है कि आपके किचन में नॉनवेज बन रहा हो। ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी सब्जी होता है। आप इस तरह बनाइए और बताइए यह कैसा लग रहा है।